दोस्तों जैसा आप देखरें अभी कि मैंने पत्ते के उपर ये लिखा है भावी वश्यम करूँ और साइड में पत्ते मैंने लाल कलर के रखे हुए हैं ठीक दोस्तों तो आपने भी इसी तरह से ये टोड़का करना है आपने भी ऐसे लाल पत्ते लेके बीच में कागच के उपर आपने ऐसा लिखना है और इसी मंत्र का जाब आपने एक सो साथ भार अपने मन में करना है ठीक दोस्तों एक सो साथ भार आपने इस मंत्र का जाब करना है और साइड में जो मैंने पत्ते रखे हैं, लाल कलर रगे, आपने भी यही पत्ते रखने हैं, चाकि जिसका भी वश्यकरण करना हो, वो पूरण हो सके और जल्दी हो सके ठीक दोस्तों, तो आपने 160 वार इस मंत्र का जाप करना है, भावी वश्यम करूँ, भावी वश्यम करूँ, ठीक दोस्तों, और जैसे ही मैंने इन पत्तों के उपर मंत्र मार के रखा हुआ है, तो आपने भी इनके उपर मंत्र मारना है, इसी तरह से रखना है, और मंत्र मारन ठीक दोस्तों फिर उसके बाद आपने इन तीन पत्तों को लेना है और धाग्य से बांध के उसके घर के बाहर रखाना है ठीक दोस्तों इन तीनों पत्तों को आपने बांधना है और बांध के आपने उसके घर के बाहर रखके चले आना है और बाद में इस कागज को आपने ज रखने होंगे नहीं तो आपका ये टोटका पूरा नहीं होगा ठीक दोस्तों तो आपने वीसी तरह से लाल पत्तों के उपर मंतर मार के उसके घर के बाहर रखके चले आना है तो ये था आज मेरा छोटा सा टोटका आपके लिए अगर इस टोटके के जानकारी पता नहीं चलि तो नीचे दिएके नमबर पर अभी संपरागा रहें अन्यवाद जय मात आदी